रुवार देख रहलबानी बिहार के डिश्टोप चांति के जनक न्यूज बिहार के यूट्टूब चनल भारत लाइब टीवी बिहार सरकार के मुखिया नितीश कुमार तब से काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं और वो भी एक्टिव वो अपने सुसासन और अपने सरकार के भीतर नजर आ रहे हैं जिससे लग रहा है कि वो कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं बिहार सरकार सिक्षा ब्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए जिस पर लगातार उंगलियां उठ रही थी कमर कसलिया है इसके साथ ही आने वाले 2020 के चुनाओं में नितीश कुमार एक अलग रणनिती जो की उन्हें आने वाले चुनाओं में पुना एस्थापित कर सके उस प्रधान मंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को चुना था वो अब तक पूरा नहीं हो पाया है ऐसी स्थिती में कहीं न कहीं नितीश कुमार उन सारे मुद्दों को अपने पाले में करना चाहते हैं और उसके सहारे वो 2020 के मैच के साथ आगे 2024 में भी अपनी किस्मत आजम चाहते हैं इसकी खबरें लगतार चल रही हैं और इन सब को ले करके जिस तरह से नितीश कुमार की सरकार और नितीश कुमार फैसले ले रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि वो उसी तिसा में आगे बढ़ रहे हैं आपको पता होगा कि देश की सबसे बड़ी समस्या रहा है और युवाओं में इसे ले करके हराशनियम भी लागू होता जा रहा है बिहार सरकार कई ऐसे फैसले ले रही है जिसे ले करके ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में रोजगार का एक बाड़ा पीटारा नितीश कुमार खोलने जा रहे हैं इनी सब को देखते हुए जो खबरें हमारे पास आ रही हैं उसके अनुसार सबसे पहले सिक्षा ब्यवस्ता को दुरुस्त करने की यूजना पर सरकार ने काम करना सुरू कर दिया है बिहार सरकार ने प्रदेश में सिक्षा ब्यवस्ता को दुरुस्त करने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है सरकार पर अब सरकार इस पर काफी सक्रिये नजारा रही है और मुख्य मंत्री ने सपस्ट निर्देश दिया है कि पंचायत में एक हाई स्कूल और एक इंटरमीडियेट स्कूल को इस्थापित किया जाए इसके अलावा बिहार बिधान परिशद में भी नौकरियों का पिटारा खोला जा रहा है ऐसी स्थिती में देखने वाली बात ये होगी कि क्या बिहार सरकार सरका नौकरियों से बिहार के बेरोजगारों को अपनी तरफ आकरिष्ट कर पाती है प्रक्रिया के तहट ये बात सामने आई है कि ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 29 अगस्थ से सुरू हो जाएगी अंतिम्तिती 8 सितंबर को है सहायक निम्नवर्गी एलिपिक, सहायक अनुवादक वच्छालक के लिए आवेदन मांगे गए है आपको बता दे कि सिख्छा विभाग के मुताबिक 2022 तक हर उच विद्याले को मौडल स्कूल के रुप में विक्सित किया जाएगा इस पर 436 करोड रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया गया है इसमें केंद सरकार की भी सहायता यानि की बीतिये मदद मिलेगी और बिहार सरकार भी अपना अंसदान करेगी आपको बता दे कि सिख्छा को लेकर के बार बार बिहार सरकार और बिहार के सिख्छा विवस्ता पर उंगलिया उच रही है इसे ले करके नितीश कुमार अब काफी सक्रिये और इस पर ध्यान देने लगे हैं इतना ही नहीं और भी कईये से विभाग हैं जहां नए सीरे से बहाली करने की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है विधान सभाव विधान परसित के लिए भी रिक्तियों को भरने की कवायत सुरू है वहीं सरकार पुलिस बिभाग को भी दुरुस्त करने पर विचार कर रही है बाचित के दोरान बिहार के डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने कहा कि राज्य के 24,000 सिपाही धाई हजार दरोगा और 2,000 ड्राईवरों की बहाली की प्रकृए जلद ही सुरू की जाएगी उन्होंने बताया कि इस महीने के अंध तक ये प्रकृए शुरू हो जाएगी इसके साथ दरोगा और चालक के पदो के लिए भी बहाली के प्रक्रिया पर जल्दी ही विभाग फैसला लेगा आपको बता दे कि नितीज कुमार भीतर ही भीतर एक ऐसी योजना बनाने में लगे हैं जो 2020 में फिर से उन्हें CM के कुर्से तक पहुंचाने में मददकार हो और जो अभेद कीला है उसे भेद सके इस लोग सबाचुनाव में नितीज कुमार ने NDA के साथ मोधी को PM बनाने के लिए यूज धस्तर पर काम किया उसे बिहार सहित तेस्ट ने देखा परंतु उसके बाद जो इस थीतियां बदली उससे उनकी नराजगी भी जग जाहिर है वहीं बिहार की राजनीत को करीब से जानने वाले मानते हैं कि नितीज कुमार को इस बात का संसर है कि उन्हें 2020 में भाजपा जटका दे सकती है भारती जनतापाटी को हस्तांतरित कर दें जब पर जानकारों की यदि बात मानें तो नितीज कुमार अभी बिहार छोड़ने के लिए तयार नहीं है अगर भाजपा का दबाव उन पर बढ़ा या जरासा भी उन्हें लगा कि उनके कुर्सी पर खत्रा है तो भाजपा बिरोधी गुट के आमंतरन को वो स्विकार कर सकते हैं इसके पहले वो चाहते हैं कि देश में जो नौकरी को लेकर बिरोधार युवा में आक्रोश है उसे सांथ कर बिहार में भारी मात्रा में बहाली निकाल कर 2020 के साथ 2024 के लिए भी एक बेहतर संदेश युवाओं के बीच दे सके उधर बिपक्ष के तरफ से भी नितीश कुमार को मोदी के समक्ष सबसे ससक्त एक मात्रनेता होने का जो बात कही गई है उसके लिए उन्हें निमंतरन दिया है ये भी एक बड़ा वज़़ है ऐसे में बड़ा ही दिल्चस्प होने वाला है 2020 का चुनाओ अगर नितीश कुम हो सकता है कि नितीश कुमार नरेंद्र मोदी के सामने विपक्ष के एक मात्रनेता के रूप में सामने खड़े दिखें बिहार से हर बार राजनीत की एक नई दिशा सुरू की जाती है और बिहार में उठने वाले राजनीतिक बिकल्प को देश ने भी स्विकारा है अब इसकुमार अपनी रणनिती तयार कर रहे हैं और कहीं न कहीं योजना बना रहे हैं जिससे की वो आने वाले समय में भारतिये जनता पार्टी के समानांतर एक विकल्प के रूप में बड़े चेहरे के रूप में सामने खड़े रहे हैं 2020 की चुनाओं के बाद 2024 की तयारी कु पक्ष जो पूरी तरह से विखर चुका है वो नितीज के नाम पर एकजूट होता है जुड़े रहे हैं नियूस बिहारो भारत लाइब के साथ खबरों का सिलसिला लगतार जारी है आपकी नजर भारत लाइब पर होनी चाहिए और हमारी नजर तो लगतार आप जानते ही है के खबरों पर है नमस्ति अगर वीडियो पसंद आई अरुवा भिहार के राजनी और भिहारियत से सरुकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओजे को घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुवा मुफ सब्सक्राइब मिल जाए अगर वाप पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जॉइन बटन दबा देला से पेटियम नमबर नोटकली 938681